Hello friends, Parth-Pihu Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ काजू की कतली, जो कि बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही डिलीशियस है। फ्रेंड्स, जो भी रेस्टोरेंट हैं, टॉप के जितने भी शॉप्स हैं, उन सबसे ज़्यादा अच्छी हमारी काजू की कतली बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से एक बार kaju katli बनाएंगे तो आप हमेशा इसी तरीके से बनाएंगे। तो देखिए, बिल्कुल kaju katli जैसे मार्केट की होती है ना, सेम उसी तरीके का डिज़ाइन है, लेकिन टेस्ट उससे भी ज़्यादा अच्छा है फ्रेंड्स। तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और जो भी मैं ट्रिक बताऊं उसे फॉलो करिएगा फ्रेंड्स, तो आपकी kaju katli मार्केट से भी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो मेरी रेसिपी को लास्ट तक देखिएगा कि इसे मैंने कैसे बनाया है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने दो कप काजू लिया है। दो कप काजू ढाई सौ ग्राम है फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने साबुत काजू लिया है। फ्रेंड्स, मेरी kaju katli इसलिए अच्छी बनी है क्योंकि जो मार्केट वाले होते हैं वो टुकड़े वाले काजू लेते हैं। फ्रेंड्स, हम लोग घर में इसे खाने वाले हैं, तो जब घर में खाने वाले हैं तो अच्छे ही काजू से इसे बनाइए ताकि स्वीट्स जो है हमारी अच्छी बनकर तैयार हो। और मार्केट से जो लाते हैं वो थोड़ी सी हल्की सी खाने में अजीब सा टेस्ट होता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। तो मैंने ढाई सौ ग्राम जो काजू लिए थे फ्रेंड्स, इसे मैंने दस मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था। फ्रीज़र में इसलिए रखा था ताकि जो पीसते समय इसका तेल ना छूटे और इसे लगातार चलाते हुए नहीं पीसना है, बस चलाना है बंद करना, चलाना है बंद करना, चलाना बंद करना, बस इस तरीके से करते रहना है। और जब आपका पाउडर बन जाए तो इसे छन्नी से छान लेना है। तो मैंने यहाँ पर छन्नी से छान रही हूँ, आपको छोटी बड़ी जैसे वो छन्नी सही लगे उस तरीके से छन्नी लेकर आप छान लीजिए। और जो भी पेस्ट पाउडर बचे उसे साइड में रखिए, क्योंकि अभी हम लोग दो बैचेस में इसे पीस रहे हैं। जितना भी काजू एक साथ मत पीसिएगा, नहीं तो पीसने में भी टाइम लगेगा और जो पाउडर बनकर तैयार होगा वो गीला हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इसलिए आप दो से तीन बार में इसे पीसिए। तो मैं इसे बड़े से छन्नी में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ क्योंकि इसमें पीस नहीं रहा है, सॉरी छन नहीं रहा अच्छे से। तो मैंने इसमें छन्नी से छान ले रही हूँ और इस तरीके से आप छान लीजिए। सारा जो मोटा से निकले उसे फिर से पीस लीजिए और जो लास्ट में निकले उसे मत डालिएगा इसमें, उसे हटा दीजिएगा। आप किसी भी चीज़ में उसे यूज़ कर लीजिएगा, कोई भी सब्ज़ी बनाने में। तो मैंने उसे दोबारा से पीस लिया है। तो ये फ्रेंड्स बचा है, इसे मैं साइड में रख देती हूँ, इसे मैं किसी भी सब्ज़ी में बनाने में काम में ले लूँगी। तो ये पाउडर हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको काजू टूटा लेना है या साबुत लेना है, लेकिन अगर साबुत लेते तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो मैं यहाँ पर जो मैंने चीनी ली है वो मैंने एक कप से चीनी कम ली है और ये मैंने आधा कप पानी लिया है फ्रेंड्स। तो आप एक कप चीनी लेंगे तो जो मार्केट जैसी मीठी होती है ना सेम उस तरीके की मीठी बनेगी, लेकिन मैंने यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार चीनी डाली है। तो अगर आपको मार्केट जैसी मीठी चाहिए तो आप एक कप डालिएगा, थोड़ा सा कम मीठा चाहिए तो आप यहाँ पर जितना मैंने एक कप से थोड़ा सा कम डाला है। तो यहाँ पर मैंने एक तार की कोई चाशनी नहीं बनाई है, चीनी मेल्ट हो गई है, हल्का सा बॉयल आने लगा है तो मैंने इसमें डाल दिया है। तो एक तार की चाशनी बनाकर अगर जब आप करेंगे, ये पाउडर डालेंगे तो क्या है कि जो पाउडर है चीनी जल्दी ये टाइट हो जाएगा और जो काजू है वो चीनी को एब्जॉर्ब नहीं करेगा, तो अच्छा सा टेस्ट नहीं आता है। मैंने यहाँ पर एक चम्मच गुलाब जल डाला है और मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ ताकि जो हमारी Kaju Katli का टेस्ट कलर चेंज ना हो फ्रेंड्स। और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहना है, आपको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच देसी घी डाला है। वैसे तो काजू में अपना घी होता है, लेकिन आप इसे अलग से ज़रूर डालिएगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा चिपकता है तो वो चिपकेगा नहीं। तो मैं इसे लगातार चला रही हूँ फ्रेंड्स। और आपको इसे कैसे चेक करना है कि पक गया है, तो देखिए अभी तो ये कढ़ाई में चिपक रहा है, जब ये पक जाएगा तो कढ़ाई में चिपकना बंद हो जाएगा। तो मैं आपको इसे चेक करके दिखाती हूँ। मैंने इसे थाली में रख लिया है और इसे गरम गरम मत छुइएगा, हाथ बहुत जल्दी जल जाता है। तो हाथ में पानी लगाइएगा फ्रेंड्स, और पानी लेने के बाद आप इसे चेक करिए। अगर ये गोली बन रही है, देखिए गोली नहीं बन रही है, तो मैं अभी इसे वापस डाल देती हूँ उसी में। और जब आप इसे चेक करिएगा तो गैस को या तो बंद कर दीजिएगा या तो एकदम लो कर दीजिएगा, तभी आप इसको चेक करिएगा, नहीं तो आपका इतनी देर में पेस्ट जल जाएगा फ्रेंड्स। अब मैं देखिए कढ़ाई बिल्कुल छोड़ रहा है, अब मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। मैंने ठंडा ले लिया है और ये देखिए इस तरीके से गोल बिल्कुल गोल बन रहा है ना। मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि हमारी गोली अच्छी बन रही है। अब मैं इसी कढ़ाई में लगातार इसको चलाती रहूँगी, बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी, क्योंकि हमें बाहर भी निकाल कर इसे मसलना है और इसे बहुत देर तक ही मसलना पड़ता है ताकि अच्छे से Kaju Katli बने हमारी। तो मैं इसे कढ़ाई में ही मसल रही हूँ और ठंडा भी होता जा रहा है ताकि हमारा हाथ बिल्कुल भी ना चले। फ्रेंड्स हाथ का बहुत ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही जल्दी चिपक जाता है हाथों में, बहुत जल्दी जल जाएगा हाथ, तो इसलिए आप चेक करते रहिए। और मैंने यहाँ पर बटर पेपर लिया है, इसी तरीके के आप दो से तीन बटर पेपर ले लीजिए और उसमें घी गार्निश कर लीजिए। मैं इसी तरीके से घी गार्निश कर ले रही हूँ। और सारा जो मैं मेरा जो पेस्ट है फ्रेंड्स वो मैं इसमें डालकर इसको अच्छे से मसलूँगी और ठंडा करते हुए इसे मिक्स करूँगी। और ठंडा आधा लगभग हो गया है, अभी पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है, इसलिए हाथ से मत छुइएगा और पूरी तरीके से ठंडा भी नहीं करना है आपको, ये चीज़ गरम-गरम में ही करनी है, इसलिए हाथ का बहुत ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर साबुत काजू लेते हैं तो जो उसका साबुत काजू का टेस्ट और आप टुकड़े वाला काजू खा के देखिएगा उसमें बहुत ज़्यादा अंतर होता है। बहुत ज़्यादा मीठा जो होता है ना, वो जो सा, साबुत काजू होते हैं वो मीठेपन में होता है और जो टुकड़ा होता है वो थोड़ा सा कम होता है, उसमें थोड़ा सा कड़वापन होता है। तो अगर आप मीठा काजू लेंगे तो आपकी Kaju Katli तो वैसे भी बहुत ही अच्छी बनेगी। तो जो मार्केट वाले बनाते हैं वो टूटे काजू से बनाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर साबुत काजू यूज़ किया ताकि हमारी जो Kaju Katli हो वो बहुत अच्छी बने। फ्रेंड्स मैं मार्केट की Kaju Katli मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, मुझे घर की ही Kaju Katli पसंद है। मैं अपने बेटे के लिए इसे अक्सर बनाती हूँ, इसलिए मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि अगर आप घर के लिए खाने के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम चीनी डालिए और साबुत काजू लीजिए। वो फिर आपकी मर्ज़ी है कि आपको टूटा काजू लेना है या साबुत काजू लेना है। साबुत काजू थोड़ा सा महंगा मिलता है, लेकिन Kaju Katli हमारी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। फ्रेंड्स अगर आप गेस्ट के लिए भी बना रहे हैं तो वो भी खाकर खुश हो जाएगा कि कितनी अच्छी Kaju Katli है। सारे जो टॉप के ब्रांड हैं सब आपके फेल हो जाएंगे Kaju Katli के आगे, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स हमने अच्छे से ठंडा कर लिया था, ठंडा नहीं हुआ है, मतलब इतना अच्छे से ठंडा हो गया था कि हमारा जो डो है वो अच्छे से मैंने इसे बेल लिया। ऊपर से आप इसे एक पन्नी या फिर बटर पेपर रखकर ही अच्छे से बेलिएगा। तो जितनी Kaju Katli की थिकनेस होती है बस मैंने उतना ही मोटा रखा है। और मैं इसमें चांदी का अर्क लगा देती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, तो मैं इसे ऊपर से वही पेपर रखकर इसे बेलूँगी ताकि अच्छे से हो जाए। और मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में रखूँगी। ऊपर से वही बटर पेपर मैं कवर कर दूँगी ताकि जो है इसमें परत ना जमे। अगर आप खुले रख देंगे तो इसमें परत जम जाएगी, तो मुझे परत नहीं चाहिए। तो चलिए मैं इसे फ्रिज फ्रिज में रख देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे 15 मिनट बाद निकाल लिया है और अब मैं इसे आपको काट कर दिखाती हूँ। इसे कवर ज़रूर करिएगा, नहीं तो इसके ऊपर हल्की सी परत आ जाएगी, सूख जाएगी। तो या तो आप इसे एसी में छोड़ दीजिएगा, या अगर फ्रिज में रखते हैं तो इसे कवर करके रखिएगा, बिना कवर करके मत रखिएगा, नहीं तो सूख जाती बहुत जल्दी। तो इस तरीके से मैंने काट लिया। आप स्केल लीजिए, स्केल की सहायता से आप इस तरीके से काटिए, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन आएगा। जैसे मार्केट की होती है ना, सेम उसी तरीके की kaju katli हमारी बनकर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप बनाते हैं मेरी रेसिपी और आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और आप अपने सजेशन मुझे दे सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो इसे देखते देखते लाइक कर दीजिए, साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी न्यू रेसिपी के नोटिफिकेशन आप तक आते रहे और मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से अच्छी से अच्छी रेसिपी लाती रहूँ। तो फ्रेंड्स, ये कट गई है। अब मैं इसे बटर पेपर से निकाल रही हूँ। बहुत ही आराम से निकल जाती है। जब आप इसे गरम गरम मत काटिएगा, नहीं तो सेप अच्छा नहीं बनेगा और सारी kaju katli बिगड़ जाएगी, इसलिए आप इसे ठंडा करने के बाद ही काटिएगा। तो ये इतनी सारी kaju katli तैयार हो गई फ्रेंड्स। ढाई सौ ग्राम काजू में हमारी आधा किलो से थोड़ी सी कम, क्योंकि मैंने थोड़ी सी कम चीनी ली थी, तो आधा किलो से कम हमारी kaju katli बनकर तैयार हुई है। तो मैंने ज़्यादा मीठा नहीं किया है, इसलिए हमारी चार सौ ग्राम kaju katli बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। ये पूरी 400 ग्राम है और बहुत ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा। मेरी रेसिपी को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।